नमस्कार, स्वागत है आप सभी का UP ECCE educator भर्ती 2024 को लेकर के बात करेंगे। सबसे पहले चीज़ देखिए आप सभी, क्या पूरे नोटिफिकेशन में कहीं पर भी लिखा गया है कि सेवा योजन पोर्टल के थ्रू ही आवेदन होंगे? सेवा योजन पोर्टल पर कुछ आउटसोर्सिंग की कॉन्ट्रैक्ट बेसिस की भर्तियों के लिए फॉर्म आवेदन आते हैं, लोग फॉर्म आवेदन करते भी हैं उसी पोर्टल के थ्रू, लेकिन आपकी भर्ती में ऐसी कोई भी जानकारी ऑफिशियल एक ही तो नोटिफिकेशन आया था, उसके बाद जिलेवार विज्ञप्ति आएगी। थोड़ा सा आप सभी धैर्य बनाए रखें। एलिजिबिलिटी को लेकर के इतना ज़्यादा कन्फ्यूजन क्यों है? क्योंकि आप लोग कहीं से कुछ सुनते हैं तो उसके बाद फिर आप लोग कन्फ्यूज होते हैं। आप लोगों में से कितने लोगों के पास अभी तक जो पूरी पीडीएफ है नोटिफिकेशन की वो नहीं है? अगर आपके पास पीडीएफ ना हो नोटिफिकेशन की, आप हमारे Telegram Group पे जाइए, आपको वहाँ पे पीडीएफ मिल जाएगा। वो पीडीएफ आप डाउनलोड करके उसको अपने मोबाइल में सेव करके रख लीजिए और उस पीडीएफ को आप अपने से दो से तीन बार आप पढ़ेंगे, आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। आपको कहीं से कुछ भी देखने सुनने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। जितना आप अच्छे से समझ सकेंगे उतने ही चीज़ें, हो सकता है कि सामने वाला जो बताने वाले उनको वो भी ना पता हो। एलिजिबिलिटी को लेकर के इतना भ्रम हो रहा है कि सिंपल हिंदी लैंग्वेज में लिखा हुआ है सब कुछ एलिजिबिलिटी को लेकर के, और कहीं पर भी ऐसा लिखा हुआ नहीं कि ये भर्ती किसके लिए है पर्टिकुलरली, या फिर कोई अधिमानी अर्हता हो, या फिर कहीं पर भी ऐसा नहीं बोला गया है कि ये भर्ती फीमेल के लिए है या फिर मेल के लिए है। तो फिर ये सभी कन्फ्यूजन या फिर ये सभी बातें कहाँ से निकल कर के आ रही हैं? किस केवल फीमेल फॉर्म भर सकती हैं या फिर दोनों लोग भर सकते हैं, या फिर सेवा योजना पोर्टल पे सभी लोग प्रोफाइल बना लीजिए, रजिस्ट्रेशन कर लीजिए, साइबर कैफे जा करके आप करवा लीजिए। ये सब बातें क्यों लोग बता रहे हैं? कुछ भी आप लोग मत करिए, परेशान मत होइए। जब भी फॉर्म आवेदन स्टार्ट होगा, और काफ़ी ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ इस चीज़ की भी है कि आप लोगों से ऑफलाइन फॉर्म भर के भेजने के लिए बोला जाए, यानी कि एक फॉर्म का पूरा पीडीएफ एक आप सभी को प्रोवाइड करा देंगे हम, जिलेवार पीडीएफ मिलेगी सभी के लिए, और उसके बाद उस पीडीएफ को भर करके बाकी सभी डॉक्यूमेंट्स सेल्फ अटेस्ट या फिर जैसे भी बोला जाए उस तरह करके उसको एक पूरा एक साथ करके उसको लिफाफे में करके आपको स्पीड पोस्ट भेजना हो। और उसी के साथ में हो सकता है कि इसमें जिलेवार आप सभी को पोर्टल भी दिया जाए जिस पर आपको ऑनलाइन आवेदन भी करना हो। तो सेवा योजना पोर्टल पर किसी को भी, पहली चीज़ देखिए, सेवा योजना पोर्टल पर प्रोफाइल बन नहीं पा रही है सभी की, सबको दिक्कत आ रही है, मोबाइल से आप लोग नहीं बना पा रहे होंगे, इवेंट डेस्कटॉप मोड में करने के बाद भी नहीं हो पा रहा है। तो जो लोग बताने वाले हैं उनको बताने दीजिए कि साइबर कैफे जा कर के बनवा लो। कहीं पर ऐसा लिखा है या फिर कहीं पर ऐसी कोई सूचना मिली है, मान लीजिए इसका कोई फ़ायदा आपको नहीं मिला तो फिर बेमतलब का आप उसमें परेशान हो रहे हैं। और अगर कभी आवश्यकता पड़ेगी तो बनाने में कितना समय लगेगा प्रोफाइल रजिस्ट्रेशन, तो आप जा कर के करवा लेंगे। ऐसा नहीं कि बहुत अधिक भीड़ हो जाएगी। कुछ भर्तियों में लाखों फॉर्म भरे जाते हैं, तो क्या वो लोग फॉर्म नहीं भरते हैं? तो इसके लिए आप लोग प्लीज़ परेशान मत होइए।
सेकंड चीज़ देखिए, हमने आप सभी से निवेदन निवेदन किया था, लगभग एक हफ्ते होने वाला है उस वीडियो को, लाइव आए थे हम आप सभी के बीच में। हमने आप सभी से कहा था कि 15 सितंबर तक आप सभी रुक जाइए, 30 सितंबर लास्ट डेट है, कभी-कभी लास्ट डेट बढ़ाई भी जा सकती है और आवेदन अधिकतम 8 से 10 दिन लिए जा सकते हैं। 15 सितंबर से भी अगर आवेदन होंगे तो भी 25 सितंबर तक, जबकि लास्ट डेट 30 सितंबर है। तो उसके लिए आप लोग बिल्कुल परेशान मत होइए, आवेदन जब भी स्टार्ट होगा तो उसकी जिलेवार सूचना मिलती जाएगी और आपको जिलेवार ही फॉर्म भरना है। और अभी तक एक चीज़ और नहीं क्लियर हो सका है कि क्या आप एक से अधिक ज़िलों से भी फॉर्म भर सकते हैं, हो सकता है कि आप भर पाएँ, तो उसकी भी जैसे भी जानकारी मिलेगी सही अपडेट होगी, आप सभी को जानकारी हम देते रहेंगे। ठीक है, तो पहली चीज़ सेवा योजन पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करने के लिए, प्रोफाइल बनाने के लिए आप लोग प्लीज़ परेशान मत होइएगा, कोई भी आप में से कोई भी परेशान ना हो, पहली चीज़। सेकंड चीज़ है कि आवेदन को लेकर के अभी समय है, आप लोग परेशान मत होइए। और जब भी आवेदन होगा जिलेवार ही आवेदन होगा, जिलेवार ही फॉर्म भरे जाएंगे, जिलेवार विज्ञप्ति आएगी। और आवेदन ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से हो सकता है, या फिर केवल ऑनलाइन हो या फिर केवल ऑफलाइन हो। तीसरी चीज़ यहाँ पर देखिए, सीटों को लेकर के अभी आपको दिखाएंगे पूरी पीडीएफ। अगर आप में से किसी के पास पीडीएफ ना हो तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए। Telegram Group है, चैनल नहीं ग्रुप है, टेलीग्राम चैनल तो अलग है। तो एक Telegram Group है सिर्फ और सिर्फ आपकी भर्ती से संबंधित, तो वहाँ पे आपको पीडीएफ मिल जाएगी। उसका Telegram Group का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया गया है और कमेंट में भी पिन करके दिया हुआ है, तो कमेंट में आप जाएंगे बिल्कुल ऊपर ही आपको दिख जाएगा। तो ये पीडीएफ आप सभी के मोबाइल में होनी चाहिए। तीन बातें हो गई। अब चौथी बात यहाँ पर है एलिजिबिलिटी को लेकर। यहाँ पर देखिए आप सभी, ये पीडीएफ आप सभी के पास होना चाहिए। सबसे पहले हम जिलेवार सीटें देखेंगे और एक सवाल आप सभी के मन में काफ़ी ज़्यादा कॉमन होने लगा है कि क्या ये नोटिफिकेशन फेक है, फर्जी है? तो देखिए अभी ऐसी कोई भी जानकारी नहीं है कि ये नोटिफिकेशन फेक हो। अगर ये नोटिफिकेशन फेक होता तो बहुत पहले अब तक ऑफिशियल नोटिस आ जाती कि ये नोटिफिकेशन फेक है। फिलहाल में ये नोटिफिकेशन आपका रियल है, फेक नहीं है, रियल है, ठीक है। लेकिन हाँ, इसको लेकर के जितनी भी चीज़ें लोग अपने हिसाब से बताने वाले हैं कि सेवायोजन पोर्टल पे आप प्रोफाइल बना लीजिए, तो साइबर जा कर के आप वो रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए, यानी जो भी चीज़ें लोग बताने वाले हैं वो सब चीज़ें कहीं ना कहीं उसका कोई लेना देना नहीं है। या फिर एलिजिबिलिटी को लेकर के केवल मेल आवेदन करेंगे, केवल फीमेल आवेदन करेंगे, या फिर दोनों लोग कर पाएंगे, या फिर अगर आपके पास होम साइंस नहीं है तो आप आवेदन नहीं कर पाएंगे। ये सब चीज़ें किसने बता दिया उनको? नोटिफिकेशन ही तो सब कुछ यहाँ पे जानकारी का आधार है, स्रोत है। बाकी जो कुछ चीज़ें न्यूज़पेपर के माध्यम से आई थी वो नोटिफिकेशन की ही बातें थी, ठीक है। तो जो बताने वाली चीज़ें हैं वो कहीं ना कहीं उसका कोई आधार नहीं है, निराधार बातें लोग बताने वाले जो भी चीज़ें हैं इसमें। लेकिन जो नोटिफिकेशन, ये नोटिफिकेशन आपका रियल है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप लोग निश्चिंत रहें। अगर ये नोटिफिकेशन अगर रियल ना होता, फेक होता, तब तक ऑफिशियल नोटिस आ चुकी होती। जिलेवार सीट अगर आप पीडीएफ डाउनलोड कर लेंगे हमारे Telegram Group से तो आपको ऑलरेडी सब कुछ जानकारी मिल जाएगी। बाकी अगर आपको देखना हो जिलेवार सीट तो आप यहाँ से देख सकते हैं। सभी 75 जिले की सीटें।
ये टोटल सीटें हैं, ध्यान दीजिएगा। पीएम श्री के अंतर्गत कुछ विद्यालय होते हैं और कुछ विद्यालय आपके जो आंगनबाड़ी वाले जो कोलोकेटेड विद्यालय हैं, तो सभी का मिला करके टोटल जितने भी उस जिले में ई सी सी ई एजुकेटर्स की आवश्यकता है तो उनकी सीटें यहाँ पर लिखी हुई है। तो आप अपने ज़िले के सामने सीटें देख लीजिएगा, सभी 75 ज़िले की सीटें हैं। आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर पीडीएफ हमारे Telegram Group से डाउनलोड कर सकते हैं। ये 43 यहाँ तक हो गए ज़िले, फिर यहाँ से देखिए फोर्टी फोर्थ डिस्ट्रिक्ट है, टोटल 75, दस हज़ार छः सौ चौरासी टोटल यहाँ पे पद हो गए। ठीक है, तो आपको ये वाली संख्या देखनी है अपने ज़िले के सामने, तो इस प्रकार से आप देख पाएंगे कि आपके ज़िले में कितनी सीटें हैं। अब आप सभी यहाँ पर आ जाइए, बहुत ध्यान से एक एक चीज़ों को देखिएगा कि बेवजह का जो भी चीज़ें आप लोगों के मन में कन्फ्यूजन हो रही है, कहीं ना कहीं से कुछ चीज़ें आप लोग देख रहे होंगे, सुन रहे होंगे, उस वजह से आप लोग परेशान हैं। पूरे नोटिफिकेशन में क्या कहीं पर भी ऐसा लिखा है कि ये भर्ती केवल फीमेल के लिए है? अगर नहीं लिखा है तो फॉर्म आने दीजिए, जिलेवार विज्ञप्ति आने दीजिए, जब फॉर्म भरे जाएंगे तो सारी चीज़ें वहीं से क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, अगर केवल फीमेल के लिए होगा या फिर दोनों लोग भर पाएंगे तो दोनों ही चीज़ें स्पष्ट हो जाएंगी। सेकंड चीज़ यहाँ पर देखिए, शैक्षिक योग्यता में लिखा हुआ है कि विधि द्वारा स्थापित एवं यूजीसी से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक परीक्षा गृह विज्ञान यानी कि बीए होम साइंस से हो या फिर बीएससी होम साइंस से हो, दोनों ही एलिजिबल रहेंगे। मुख्य विषय के साथ यानी कि तीनों साल होना चाहिए। पचास प्रतिशत सामान्य के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए, बाकी सभी के लिए फोर्टी फाइव परसेंट आरक्षण का लाभ मिलेगा आप सभी को। कोई भी भर्ती हो, इवन जो संस्थान होते हैं जहाँ पे प्रवेश होते हैं वहाँ पर भी आरक्षण लागू होता है, तो आपकी भर्ती में शत प्रतिशत आरक्षण लागू होगा। और जिलेवार सीटें भी आपको पता चलेंगे कि किस कैटेगरी की कितनी सीटें हैं। इसीलिए हमने आप सभी से कहा कि अभी जिलेवार विज्ञप्ति आएगी तो बहुत कुछ चीज़ें आप सभी को आप सभी को क्लियर होंगी। ठीक है, तो पहली चीज़ यहाँ पर देखिए, यहाँ तक कि होम साइंस से बीए या फिर बीएससी होना चाहिए आपको। तो होम साइंस जो है मेल भी करते हैं, फीमेल भी करते हैं मेल, जहाँ तक हमें पता है कि दोनों लोग ही करते हैं बीएससी या बीए होम साइंस से। तो फिर यहाँ पर ये चीज़ें कैसे डिसाइड हो गई कि इस भर्ती में केवल मेल केवल फीमेल एलिजिबल है? तो मेल और फीमेल दोनों ही एलिजिबल हो सकते हैं। पहली चीज़, बीए हो या फिर बीएससी हो होम साइंस से, यहाँ पे लिखा गया है अथवा। अथवा का मतलब क्या होता है? देखिए टेंथ और ट्वेल्थ ये तो अनिवार्य है सभी के लिए, ये तो होना ही चाहिए क्योंकि मेरिट में नंबर जुड़ेंगे इनके। टेंथ और ट्वेल्थ के अलावा या तो ग्रेजुएशन हो, स्नातक हो होम साइंस से, किसी और विषय से नहीं, ध्यान दीजिएगा आप सभी। लेकिन अगर आप किसी अन्य विषय से हैं स्नातक तो उनसे कोई मतलब नहीं, उनको छोड़ दीजिए आप वहीं पे। फिर आप केवल अपना टेंथ का देखिए, ट्वेल्थ का देखिए, और अगर आपने कोई डिप्लोमा कोर्स किया होगा तो उस डिप्लोमा कोर्स का परसेंटेज देखा जाएगा, फिर आपके ग्रेजुएशन से मतलब नहीं रह जाएगा, क्योंकि ये प्री प्राइमरी के लिए भर्ती है। ध्यान दीजिएगा, प्री प्राइमरी की भर्ती के लिए स्नातक अनिवार्य नहीं होता है। अगर आप स्नातक हैं होम साइंस से, बीए या फिर बीएससी हैं, तो आपको फिर इसकी आवश्यकता नहीं है, फिर ये अनिवार्य नहीं होगा ये चीज़।
अब इतनी सी बातें लोग समझ नहीं पा रहे हैं, इसमें दोनों होना चाहिए, सोशियोलॉजी रहेगा तो आप फॉर्म नहीं भर पाएंगे, इन सब का क्या आधार है? कम से कम नोटिफिकेशन को तो सभी को पढ़ लेना चाहिए जो भी लोग बताने वाले हैं, जिससे आप लोग परेशान ना हो। ठीक है, फिर से आप सभी सुन लीजिए कि अगर आप बीए या फिर बीएससी हो होम साइंस से तो आपको फिर इसकी आवश्यकता नहीं है, एनटीटी सीटी इनकी आवश्यकता नहीं है, फिर आप सीधे सीधे एलिजिबल हैं एजुकेटर के लिए। अगर आप बीएससी नहीं है होम साइंस से, बीए या फिर बीएससी, तो फिर आप अपने ग्रेजुएशन को भूल जाइए, फिर आप अपना टेंथ और ट्वेल्थ देखिए और उसके बाद अगर आपके पास द्विवर्षीय दो वर्ष का डिप्लोमा कोर्स होना चाहिए, नर्सरी अध्यापक शिक्षा में, एनटीटी में, सीटी नर्सरी में या फिर डीपीएससी में या फिर इसके समकक्ष, इसके समकक्ष में बीएड और बीटीसी नहीं चलेगा, ध्यान दीजिएगा। ठीक है, बाकी अदर कोई कोर्सेज होंगे एनसीटीई की गाइडलाइंस के अनुसार तो वो कोर्स चलेंगे। यानी कि अगर आप होम साइंस से ग्रेजुएशन ना हो, किसी अन्य विषय से आप ग्रेजुएशन हो तो उसको तो आप भूल जाइए, फिर आप केवल अपना टेंथ देखिए, ट्वेल्थ देखिए। अगर आप होम साइंस से स्नातक नहीं तो फिर आपके पास इनमें से कोई एक नर्स, कोई एक डिप्लोमा कोर्स होना चाहिए, तो आप बिल्कुल भर्ती के लिए एलिजिबल होंगे। ठीक है, अब यहाँ पर अगर कोई कन्फ्यूजन होगा तो प्लीज़ आप नोटिफिकेशन को दो बार चार बार पढ़िए अच्छे से, आपको सारी चीज़ें स्पष्ट हो जाएंगी। आरक्षित वर्ग को नियमानुसार आयु सीमा में छूट मिलेगी। ये चालीस साल तो जनरल ईडब्ल्यूएस के लिए हो गया, बाकी आरक्षित वर्ग को तीन साल का प्रावधान होता है ओबीसी के लिए। इसी तरीके से एससी एसटी सभी के लिए आयु सीमा में छूट दी जाएगी, या फिर हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन भी होता है, जैसे दिव्यांग हो गए आदि के लिए, तो उनके लिए भी छूट का प्रावधान होता है। बाकी ये भर्ती आपकी हमें नहीं लग रहा कि ग्यारह महीने के बाद किसी को निकाला जाएगा, तो आपका रिन्यूअल होता रहेगा। अब अगर आपने वीडियो कंप्लीट सुना होगा तो लगभग सारे डाउट आप सभी के मन में जो रहे होंगे वो क्लियर हो गए होंगे। फिर भी अगर आपके मन में कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछें, पूरी कोशिश करेंगे आपको रिप्लाई देने की। और Telegram Group से आप सभी जुड़ जाइए। वीडियो को आप सभी प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर भी आप सभी कर सकते हैं, कर दीजिएगा। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेंगे। हमारी पूरी कोशिश होती है जो भी सही और ऑथेंटिक अपडेट हो आप सभी को समय समय पर वो जानकारी हम देते रहें। धन्यवाद।